जो वात प्रकृति के लोग होते हैं, it is easier for them to lose weight and very difficult for them to gain. हम देखते हैं राइट, हमारे फ्रेंड्स भी, हमें ऐसा लगता है ये भाई साहब कुछ भी खा ले, इनके ऊपर कुछ, आपकी प्रकृति आपके मेटाबॉलिज्म को भी डिसाइड करती है।
लगता नहीं है। ओके।
उसे कहते हैं विषम अग्नि। विषम मतलब इरेटिक, कभी ठीक से डाइजेस्ट करेगी, कभी ठीक से डाइजेस्ट नहीं करेगी। पित्त प्रकृति की अग्नि तीक्ष्ण अग्नि होती है, यानी पित्त प्रकृति को अगर भूख लग जाए तो वो भूख बर्दाश्त नहीं कर पाते।
ओ
और इसके विपरीत कफ, कफ को ना ही बहुत जोरदार भूख लगती है, कफ खाना भी पचक खा लेते हैं। कफ प्रकृति को चार घंटे बाद शायद खाना खाने की जरूरत पड़े, लेकिन पित्त प्रकृति को अगर उसने लाइट मॉडरेट ही खाना खाया तो उसे लगेगा कि नहीं अभी डेढ़ दो घंटे में I again need my meals.
Hello दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज सबसे यूनिक टॉपिक हम लेकर के आए हैं और ayurveda पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं और इसके लिए हमारे बीच मौजूद हैं एक बहुत बड़े expert. Please welcome Dr. Shailendra Chaubey ji.
Thank you so very much Yogendra ji, and I am looking forward to our conversation and the interesting things that you are so inquisitive about ji.
So सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि ayurveda और एलोपैथी, इन दोनों के बीच में एक बेसिक अप्रोच का क्या डिफरेंस आप रखते हैं ताकि ऑडियंस को थोड़ी क्लैरिटी मिले।
सबसे बुनियादी जो फर्क है, the most fundamental difference is Ayurveda is a life science and allopath और modern medicine is a science for medical conditions, वो डिजीज रिलेटेड है।
Okay,
ओके, ये दोनों फर्क अपने आप में बहुत ज़्यादा बड़े हैं।
ओके,
जब आप सिर्फ डिजीज को, एक इलनेस को, एक सर्टेन हेल्थ कंडीशन को देखते हैं तो हेल्थ कंडीशन, इलनेस आपके लाइफ का एक बहुत छोटा सा हिस्सा है, लेकिन आपके लाइफ में और भी ढेर सारे डायमेंशंस हैं जो एग्जिस्ट करते हैं। आपकी एनर्जी, आपका एस्पिरेशंस, आपका स्वभाव, आपकी प्रकृति, आप कौन हैं, वो ढेर सारी बातें आपके लाइफ का एक हिस्सा होती हैं। ayurveda इन सारी चीज़ों में डीपली जाता है। ayurveda आपके हेल्थ में भी बहुत डीपली इन्वेस्टेड है और आपके इलनेसेस में भी। इनफैक्ट कहें <clears throat> ayurveda हेल्थ में पहले ज़्यादा इन्वेस्टेड है। इन द सेंस ayurveda हर मुमकिन कोशिश करता है कि आपको बताए किस तरह से आप एक बेहतर क्वालिटी की लाइफ क्रिएट कर सकते हैं, आप अपनी लॉन्जिविटी मतलब लाइफ स्पैन को कैसे ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, और फॉर हु यू आर, आपकी जो प्रकृति है उस प्रकृति के लिए कौन-कौन से ऐसे प्रैक्टिसेस आप फॉलो कर सकते हैं जिससे आप निरोगी रह सकते हैं और आप प्रिवेंट मतलब अपने आप को बचा के रख सकते हैं ढेर सारे हेल्थ प्रॉब्लम से।
ओके,
इन ढेर सारी बातों की चर्चा जो है एलोपैथ में बहुत कम होती है, इसलिए आप एलोपैथ में एज अ प्रिवेंटिव नहीं उतरेंगे। आप हम, हम एलोपैथ डॉक्टर पे के पास कब जाते हैं? जब हम, मुझे बहुत सिर दर्द हो रहा है, बहुत वॉमिट हो गई, डायरिया, कुछ सर्जरी की ज़रूरत है, यानी वो एक एक्सपर्ट फील्ड है, but that expertise is very limited to the condition.
क्योर।
Ayurveda is not just only about your condition, Ayurveda is about you. Ayurveda is deeply interested in who you are and what kind of life you want to create and the many possibilities around you.
So अभी आपने एक प्रकृति शब्द यूज़ किया था कि आपकी प्रकृति कैसी है, तो किन किन टाइप की होती है, अगर आप कुछ डिटेल में बताएं तो।
तो ayurveda कुछ एनर्जीज को मान, मत-, यानी वो क-, आ, ये मानता है कि हम सर्टेन एनर्जी तत्व से बने हुए हैं। ओके, आ, हमारे अंदर गवर्न करने वाली तीन तरह की एनर्जीज होती हैं, वात, पित्त, कफ।
ओके,
वात बॉडी में हर तरह के मूवमेंट के लिए पॉसिबल है।
ओके,
ओके, ज-, जैसे हम, मैं आपसे बातचीत कर रहा हूँ, ये भी एक मूवमेंट है।
ओके,
अगर मैं आपसे बात करते वक्त कुछ सोच रहा हूँ या कुछ रिकलेक्ट कर रहा हूँ, उसे भी मूवमेंट के अं-, अंडर ही प्लेस करेंगे।
ओके,
सो, जहां जहां मूवमेंट, मोटिलिटी आपको समझ में आती है, वो एक सर्टेन एनर्जी, वाता की एनर्जी है।
ओके।
दूसरी एनर्जी है वायु, उसके बिल्कुल उस वो ये सारे पर्यायवाचक हैं, they are substitutes for the same.
जस्ट अ सेकंड, जो वायु शब्द लोग नॉर्मल में करते हैं, इज इट सेम और अलग है? okay.
लेकिन मैं चाहूंगा कि भले हम वायु कहें, वात कहें और अनिल कहें, विंड नहीं कहें, क्योंकि it is not only wind for a reason.
<laughs>
जैसे आ, इस बात को और ठीक से समझाने के लिए मैं ये बताना चाहता हूँ कि ayurveda के हिसाब से सारा ब्रह्मांड, सारी सृष्टि, सब कुछ, उन्होंने एक श्लोक कहा है कि सर्वमिदम पंचभौतिकम अस्मिन अर्थे, सारा सब कुछ इस जगत में जो भी बना है वो पांच महाभूत तत्वों से बना है।
ओके,
आकाश लाइक ईथर, स्पेस, वायु विंड, अग्नि लाइक तेज सो फायर, जल और पृथ्वी।
पृथ्वी।
तो ये वात पित्त कफ इन्हीं तीन, इन्हीं पांच महाभूतों से के कॉम्बिनेशन और परमिचुएशन से बने। वायु जो वात दोष है वो आकाश और वायु मिलकर के बना हुआ है, इसलिए उसमें आकाश के जैसी लाइटनेस है, इनविजिबिलिटी है और वायु के जैसी मूवमेंट है।
ओके,
तो वात आकाश वायु से बना हुआ है। जो दूसरा दोष है पित्त, वो सिर्फ तेज महाभूत से बना हुआ है, उसमें बहुत छोटा सा अंश जल का भी है।
ओके,
और जो कफ दोष बना हुआ है वो जल और पृथ्वी से बना हुआ है।
ओके,
तो योगेंद्र जी, वात पित्त कफ इन तीनों के अपने अपने डिस्टिंक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ayurveda कहता है जब आप कंसीव होते हैं, जिस वक्त आप बनते हैं माँ के गर्भ में, जब जैसे ही बच्चा बनता है, वो जो भ्रूण बनता है, उसी वक्त एक सर्टन परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन डोमिनेटिंगली प्रेजेंट हो जाती है, जो लाइफ टाइम डिसाइड करती है आपकी प्रकृति, मतलब आपकी कॉन्स्टिट्यूशन। तो लाइक लेट्स से अगर मेरे लिए वात और पित्त डोमिनेटिंग एनर्जीज प्रेजेंट रह जाए उस वक्त, सो लाइफ टाइम के लिए वो मेरी एक सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स को डेवलप करेंगे। मेरी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, मेरी मेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स, इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक्स, मेरे हैबिट्स, मेरे चॉइसेस, वो सब उसके बेस पे ढल जाएंगे।
ओके,
तो जैसे अगर वात के characteristics are more around lightness, more around movement, swiftness, dryness, तो जो वात प्रधान है वो अपने आप को इन कैरेक्टरिस्टिक्स से डोमिनेटिंग पाएगा। जो पित्त है उसमें तीक्ष्णता आएगी, इंटेंसिटी आएगी, पैशन आएगा, हीट की इंटॉलरेंस आएगी, जल्दी गर्म आ जाएंगे। सो उन, उनकी स्किन जो है, उन, उन, उनका जो एपेटाइट है, उनको हमेशा बॉडी में गर्माहट जैसी ज़्यादा फील होगी। अब कई बार लोगों को टच करेंगे और पाएंगे कि कुछ लोग नॉर्मली ऐसे बड़े कोल्ड हैं और कुछ लोग टच करने पे ही वार्म होते हैं। तो जो ज़्यादा वार्म है वो पित्त गुण की वजह से होंगे। कफ गुण स्तिमित है, यानी कोल्डनेस, डैम्पनेस वाली फीलिंग लेकर के आता है।
ओके,
कफ क्योंकि पृथ्वी और जल से बना हुआ है तो कफ स्लो हो जाता है, स्लगिश हो जाता है, कई बार हैवी भी हो जाता है। ये चीज़ें लोगों के वेट पे भी डिसाइड, को भी डिसाइड करती हैं। जो वात प्रकृति के लोग होते हैं, it is easier for them to lose weight and very difficult for them to gain. हम देखते हैं राइट, हमारे फ्रेंड्स भी, हमें ऐसा लगता है ये भाई साहब कुछ भी खा ले, इनके ऊपर कुछ कोई ना ही मांस चढ़ता है ना ही कुछ मेद चढ़ पाता है, और मैं यहाँ दो रोटी एक्स्ट्रा खा लूँ तो फिर हमें ऐसा लगता है कि अपना पेट छुपा लो या कैसे वो वजन लूज कर दें।
लगता नहीं है।
तो आपकी प्रकृति,
तो ये क्या मेटाबॉलिक से जुड़ा रहता है, मेटाबॉलिज्म से जुड़ा रहता है?
हाँ बिल्कुल, बहुत बहुत बढ़िया आपने पकड़ लिया।
क्योंकि ये बहुत ढेर सारी चीज़ों को डिसाइड करता है, आपकी प्रकृति आपके मेटाबॉलिज्म को भी डिसाइड करती है।
ओके।
उसके लिए शब्द है अग्नि। तो जो जैसे जो वात प्रकृति के लोग होते हैं, उनकी अग्नि जो डाइजेस्टिव एबिलिटी होती है उसे कहते हैं विषम अग्नि। विषम मतलब इरैटिक, कभी ठीक से डाइजेस्ट करेगी, कभी ठीक से डाइजेस्ट नहीं करेगी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको उन्हें एवरी डे उनकी भूख लगने की जो समय है वो चेंज होती है। आज 11 बजे भूख लग जाएगी तो कल 2 बजे भूख लगेगी। नॉट जस्ट दैट, उनकी एपेटाइट भी, क्योंकि वो विषम, विषमता means erratic, not the same. पित्त प्रकृति की अग्नि तीक्ष्ण अग्नि होती है, यानी पित्त प्रकृति को अगर भूख लग जाए तो वो भूख बर्दाश्त नहीं कर पाते।
ओके.
उनको ऐसा लगेगा कि नहीं, मुझे मेरा खाना चाहिए ही अभी, कुछ दे दो, otherwise they'll start to lose focus, they may start to get headache, they may become angry, irritable. और इसकी विपरीत कफ, कफ is like very मान स्लो, स्लगिश। कफ को ना ही बहुत जोरदार भूख लगती है, कफ खाना भी पच खा लेते हैं तो उनको बहुत आराम से, मतलब कफ प्रकृति को 4 घंटे बाद शायद खाना खाने की जरूरत पड़े, तीन साढ़े तीन घंटे खाने। लेकिन पित्त प्रकृति को अगर उसने लाइट मॉडरेट ही खाना खाया तो उसे लगेगा कि नहीं अभी डेढ़ दो घंटे में I again need my meals. ये मुझे याद दिला रहा है, कई बार ये बहुत कंफ्यूजन है लोगों में, वो कहते हैं 2.5 घंटे के बाद खाना खाना चाहिए, 2 घंटे के बाद खाना खाना चाहिए। एक्चुअली कब खाना खाना चाहिए, <clears throat> let this be decided by your constitution and your agni. आप अपने अग्नि को जान लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आपको कब खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए।
Okay. Okay.
And based on that you will be able to really decipher, आप एक डिकोड कर पाएंगे अपने खुद के लिए एक पैटर्न, एक सिस्टम, अपने रिजुवनेशन, नरिशमेंट की एक जो रेजीम होती है कि मुझे सुबह उठ करके मुझे इसी वक्त खाना खाना चाहिए, इस वक्त गैप ले लेना चाहिए, क्योंकि हर प्रकृति में के हिसाब से एक साइकिल, एक रिदम डिसाइड होता है। पहले कैसा था ayurveda, क्योंकि ये आ, बहुत रूट बेस्ड वर्क है, राइट? यानी ऋषि मुनि जो गांव में लोगों के बीच रहते थे वो उन सबसे शेयर करते थे और उन्होंने बताया उस, इस बेसिस पे उन्होंने दो तरह के रिचुअल्स क्रिएट किए। उसे कहा दिनचर्या और ऋतुचर्या। मतलब कि आपकी दिन भर की कैसी एक चर्या यानी रिचुअल्स होने चाहिए, आपको कौन से रिदम को फॉलो करना है। और इसी तरह से ये जो दिनचर्या है ये हर सीजन में कैसे थोड़ी सी अलग हो, क्योंकि जब सीजन्स चेंज होते हैं तो आपके बॉडी की रिक्वायरमेंट चेंज होती है।
वो डिसाइड, थोड़ी सी डिसाइड करनी चाहिए कि आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, कब कैसे रहना चाहिए।
सो, इसमें क्या असेसमेंट्स होते हैं? प्रकृति एक आम इंसान को कैसे पता?
हाँ, ये प्रकृति को असेस किया जा सकता है। एक बहुत सिंपल है, सभी लोग ऑनलाइन जाकर के अपने Ayurvedic कॉन्स्टिट्यूशन की क्वेश्चन अगर उन्हें प्रकृति जानना है, वो ढेर सारे साइट्स होंगे जहाँ पे ऐसे क्वेश्चनर्स अवेलेबल हैं, वो अपने आप को क्वेश्चन, उन क्वेश्चंस को ग्रेड कर दे और उसी के बेसिस पे पता चल जाएगा कि उनकी कौन सी डोमिनेटिंग प्रकृति है।
ओके, कोई स्पेसिफिक वेबसाइट आप बता सकते हैं जो ऑथेंटिक हो?
I don't want to take names, it is like really present everywhere ji.
okay Okay, ठीक है,
हाउएवर, हम प्रकृति की बात कर रहे हैं, लेकिन एक दूसरी बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जानना खुद के बारे में और ये क्वेश्चन भी करना अपने आप को कि क्या मैं, मुझे लगता है कि मैं बिल्कुल प्राकृत नेचुरली हेल्दी हूँ या मैं पूरी तरह से हेल्दी नहीं हूँ। क्या मेरे में कुछ साइंस हैं जो पुअर हेल्थ के साइंस हैं, उसे ayurveda कहता है विकृति।
ओके,
क्योंकि हो सकता है आप अपने बारे में जो इंफॉर्मेशन डालें, करेंटली डालें, वो आपकी प्रकृति से नहीं आ रहा हो, वो आपकी विकृति का हिस्सा हो। से फॉर एग्जांपल कोई आप वहाँ क्वेश्चन में पूछ ले कि आपके शरीर का आकार ढांचा कैसा है, आप लिख दें कि मेरा मेरा वेट इतना ज़्यादा है, मेरा आकार इतना बड़ा है, लेकिन हो सकता है कि ओरिजिनली शायद आप बचपन में, यंगर एज में आप वैसे नहीं थे। मेटाबॉलिज्म की गड़बड़ी के नाते, अग्नि विकृत होने की वजह से, गलत हैबिट्स की वजह से और सही जानकारी नहीं होने की वजह से जिस तरह की लाइफ आपने लीड की वो प्राकृत लाइफ नहीं लीड की, और जिस तरह आप तरफ आप डिविएट हुए वो विकृति के तरफ डिविएट हुए। इसीलिए तो योगेंद्र जी आजकल सारे लोगों में आप पाएंगे सबसे बड़ा चैलेंज है एनर्जी लेवल्स। करीब करीब सभी लोग एक सर्टन तरीके की फटीग एक्सपीरियंस करते हैं, या तो वो डिहाइड्रेशनल फटीग होता है, या फिर वो मस्कुलोस्केलेटल फटीग होता है, या ब्रेन फटीग होता है।
यस,
कुछ लोग इमोशनली बहुत फटीग्ड है, जो मेंटल फटीग है, और कई लोगों में एक बहुत डीपर डिप्लीशन या फटीग है, उसे मैं कहता हूं शॉक या ट्रॉमा। हम जब इतने तरीके की फटीग अपने अंदर कैरी कर रहे हैं और उस बेसिस पे जब हमारा कॉन्डक्ट है, तो हम कैसे कहेंगे कि हम प्राकृत हैं, और कौन सा तो ही प्राकृतिक परीक्षण आपको रियली हेल्प करेगा। As much as it is needed and you should know, लेकिन मेरी अर्ज रिक्वेस्ट ये है लोगों से कि first they should find out. दो जर्नी होती है, ओके? एक जर्नी है आपकी विकृत से प्राकृत की तरफ। आप जब प्राकृत पा लें, फिर मैंने एक नया टर्म कॉइन किया, उसके बाद जब आप प्राकृत में हैं फिर वहां से अपनी लाइफ को डिजाइन कर सकते हैं। You can move towards the सत्व अमृत और the way you would really want to be. अभी आप प्राकृत ही नहीं है तो पहले आप कहाँ हैं वहां से देख लीजिए कि ओके मैं प्राकृत तक की जर्नी को कैसे डिजाइन करूं, क्या मुझे अपने बारे में समझना है। तो अपनी विकृत विकृति का असेसमेंट करना जरूरी है।
तो ऐसे असेसमेंट्स भी वेबसाइट्स पे अवेलेबल रहते हैं
नहीं, ये विकृति असेसमेंट तो अगर आपको Ayurvedic चाहिए तो आप Ayurvedic डॉक्टर्स के पास जा सकते हैं।
एक्सपर्ट्स के पास? यस,
मैं पर्सनली चार चीज़ों को असेस करता हूँ। हम एक तो है आपके कंडीशंस क्या हैं, राइट, जैसे मेडिकल कंडीशंस या जो भी हेल्थ रिलेटेड चैलेंजेस हैं। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट असेसमेंट करते हैं उसे वाइटैलिटी, यानी आपकी फटीग कोशेंट कितनी ज़्यादा है।
राइट,
हमें ये अभी तक इतनी सिंपल बात नहीं समझ में आ पाई कि बॉडी अपने आप में बहुत सक्षम है सारी हीलिंग कर लेने के लिए। अगर बॉडी को कोई प्रॉब्लम हो जाए तो हमारी बॉडी की इन्नेट डिजाइन ऐसी है कि वो पूरी हीलिंग कर पाएगी।
जी,
The only reason body will not be able to heal itself is when a certain vitality quotient is missing.
Okay,
So these vitality quotients for me exist as these five levels: the dehydrational levels, the musculoskeletal level, the brain level, neurological, the emotional level, and the spirit, the soul level.
Okay,
So the second assessment we do is that about finding out your depletion, कि आप कितने ज़्यादा डिप्लीटेड हैं। और हमें ये नहीं पता चलता कि कई बार मेरे डिप्लीशन, फटीग की वजह से I become so vulnerable that I attract different kinds of disease. उस डिप्लीशन में आपको एसिडिटी भी हो सकती है, एक्ने भी हो सकती है, आपको rheumatoid arthritis, auto immune condition से लेकर के कैंसर तक भी हो सकता है। और कई लोगों में जिनमें ये डिप्लीशन नहीं है या जल्दी रिकवर करते हैं, मेरी एक्सपीरियंस में it is quite possible that even the most critical conditions can be recovered. Then the third, what I'm personally very interested in is assessing the person. हम हमेशा इश्यूज की बात करते हैं कि आ, मुझे ये इशू है, ये इशू कैसे ठीक कर ले। हम हमारी खुद की बात नहीं करते कि मैं ऐसा क्या हूं, मेरी ऐसी कौन से पैटर्न्स हैं जो मैं ऐसे ही सर्टेन चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहा हूं।
तो I'm, I'm more interested in assessing, I call it the personality matrix. We find, so there are two things, which, and the intention of this is not to change someone.
Okay.
The intention of this is to help you find out and tell what are your strength. आपकी स्ट्रेंथ क्या है और आपके वीकनेसेस क्या हैं।
Okay.
मुझे लगता है कि सबसे बोगस वर्ड जी, and I am using that word very consciously, सबसे बोगस वर्ड है विल पावर। कई लोग जो एक्सरसाइज नहीं करते, एक्सरसाइज करने वाले लोग और द सो कॉल्ड सोसाइटी के लोग कहते हैं कि शायद आपका विल पावर नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वो विल पावर की वजह से एक्सरसाइज नहीं करते। यस, एक बड़ी रीज़न हो सकती है कि वो इतने एनर्जी डिप्लीटेड हो कि वो एक्सरसाइज करने की एनर्जी नहीं रखते हो।
राइट.
दूसरी एक ऐसी रीज़न है कि वो सर्टेन कैटेगरी में फॉल करते हो जहां पे to move और be physically active is an underdeveloped area. They may be more mentally active, or to be physically active, they may need other reasons, but only to move for themselves may not be a reason enough. So this third dimension of assessment, which is the personality, is very, very important. It's extremely significant to know who I am as a person. And that assessment goes into the psyche. Like हम अब एक, आप अपने साइके के बारे में जान पाएंगे, उससे आप अपने आप के बारे में जान पाएंगे, उससे आप समझेंगे कि कौन से आपके स्ट्रगल एरियाज हो सकते हैं, कौन सी आपकी इजी एरियाज हो सकती हैं। और फोर्थ असेसमेंट अगर पॉसिबल हो पाता है, if we get to meet in person because the background is in Ayurveda, तो वो नाड़ी परीक्षा करते हैं।
Yes.
नाड़ी परीक्षा to me is a very intuitive way of connecting with the subtle vibrations in the body. एक अद्भुत तरीका है जिसे मैं पर्सनली मानता हूं कि जो वैद्य है वो आपसे नहीं लेकिन आपके बहुत गहरे में क्या इवेंट्स हो रहे हैं उन इवेंट्स के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, उन इवेंट्स के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं और उसको इंटरप्रेट करने का एक पूरा साइंस बताया हुआ है कि if I feel a vibration like this, if the pulse, उसकी स्ट्रेंथ, उसकी गति, उसकी वॉल्यूम, वो सब जो एक सर्टेन तरीके के होते हैं, इन सारे पैरामीटर्स के बेस पे एक ब्लूप्रिंट क्रिएट होता है। मतलब that blueprint is created more in the mind. I have a feeling that in near future as we are going ahead, we even through AI and certain things, we will be able to come closer towards deciphering few basic things on the Nadi Pariksha. Maybe not in great details, because Nadi Pariksha also is a very Vaidya based thing. Like उस वैद्य की सेंसिटिविटी क्या है, वो किन चीज़ों को ग्रास्प कर पा रहे हैं, वो शायद वो और वो उसे एक्सप्रेस कर पाते हैं।
तो इसमें कभी टेक्नोलॉजी का रोल आ सकता है, जैसे वेद है तो उनका खुद का इंट्यूशन और बहुत सारी चीज़ें हैं, तो can machine do that?
है ऑलरेडी machines are also doing that. I'm aware there are certain institutions and resorts where uh, they have started to use uh, pulse reading kind of thing, which, and it's only about how sensitive, like let's say, uh, uh, it's all about Yogendra ji कि हम क्या सेंस कर रहे हैं और जो सेंस कर रहे हैं वो क्या इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस कर रहा है। तो इसके मैथ को जितना डिटेल में समझा जा सकेगा उतना ज़्यादा इंफॉर्मेशन बाहर आ जाएगा।
सो आजकल की जिस प्रकार की हम लोगों की लाइफस्टाइल है, जैसे बहुत कम मूवमेंट्स हैं, लोग मूवमेंट में नहीं है, ज़्यादातर दिन भर बैठे रहने का काम रहता है, सेडेंट्री लाइफस्टाइल है और जंक फूड और इस सब का कल्चर बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप कुछ इस पे बता सकें कि ये जो इम्बैलेंस आ रहा है, ये जो वात पित्त कफ के इम्बैलेंसेस क्रिएट हो रहे हैं, उसमें एक सेडेंट्री लाइफस्टाइल और ये जंक फूड जो हम डाइट लेते हैं उसका क्या इम्पैक्ट है?
बहुत ज़्यादा, बिल्कुल जी। So let us re-examine the whole question and let us ask ourselves, क्या हम लोग बहुत स्लो लाइफ जी रहे हैं या हम लोग बहुत ज़्यादा फास्ट लाइफ जी रहे हैं?
okay,
Right, exactly, yes, absolutely Yogendra ji.
मेंटल लेवल पे देखें तो बहुत फास्ट है।
तो हम एक्चुअली आप देखें तो बहुत ज़्यादा एक्सेलरेटेडली फास्ट लाइफ जी रहे हैं। अब लाइक हम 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 उम्र होंगे और लाइक हम अगर 20-30 साल पीछे जाएं, जो भी ये बातचीत सुन रहे हैं अगर वो अपनी लाइफ को रिवाइंड करें, 20-25 साल पीछे जाएं और देखेंगे कि तब से और अब में हमारे आसपास बहुत ढेर सारी चीज़ें बदली हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा बड़ी चेंज जो है वो है पेस की।
Yes,
We are living a very fast paced life, right? So ऐसा कहना पूरी तरह सही नहीं होगा कि हम स्लो लाइफ जी रहे हैं, हम एक्चुअली अल्ट्रा पेस्ड लाइफ जी रहे हैं on a certain level. So हम ग्रॉसर लेवल पे, बॉडी के लेवल पे बहुत ज़्यादा ही स्लो डाउन हो गए, राइट, स्थूल हो गए, और सटल लेवल पे माइंड और इमोशन के लेवल पे इतना ज़्यादा प्रोसेस कर रहे हैं।
राइट,
तो ये इस बात ने बहुत सीवियर इम्बैलेंस क्रिएट किया। दूसरी चीज़ हमें ये समझनी चाहिए कि जो हमारा नरिशमेंट का जो डिज़ाइन है, राइट, हम उसी डिज़ाइन को फॉलो कर रहे हैं जो आज से 40-50 साल पहले और करीब और 100 साल पहले से बनाया गया है कि सुबह का नाश्ता, दोपहर को आपको जो खाना खा लेना है, शाम का चाय नाश्ता और dinner. All of these are more physically nourishment providing. ये आपकी फिजिकल बॉडी को ज़्यादा नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं।
हमें अगर इसे एग्जामिन करना हो तो हम पाएंगे कि हमारे माइंड को और इमोशन को नरिश करने वाले तो फूड ही बहुत कम है और हमारी फिजिकल एनर्जी एक्सपेंस तो हार्डली रह गई है।
यस, यस,
तो जब आप फिजिकल या बॉडी स्पेस को नरिश करने वाली फूड को ज़्यादा लेंगे और वहां पे एक्सपेंस कम है तो definitely that will grow up.
Right, Yes.
Am I making sense ji? And physically और सॉरी मेंटली इमोशनली आपका नरिशमेंट कोशेंट कम है और वहां पे एनर्जी एक्सपेंस इतना ज़्यादा है। How are you really supposed to feel? Of course you will feel so constantly irritated, the word stressed, tired, right, out of place is because of this disparity and imbalance कि हम एक तो जो खा रहे हैं, पहली बात उसकी खुद की nourishment quotient is with under question mark कि उसमें कितना ज़्यादा नरिशमेंट कोशेंट है।
Right.
आपने जो वर्ड यूज़ किया जंक फूड या हाई कैलोरी फूड या इंस्टेंट फूड, बहुत ज़्यादा नरिशिंग तो है नहीं। दूसरा, अगर नरिशमेंट भी है, they are still more physiologically, physically nourishing, not so much mentally, emotionally nourishing. They don't nourish the soul, right? So ये imbalance को bridge करना और address करना, I feel is far more important.
Mental health में ayurveda, स्पेशली अगर मैं दो स्पेसिफिक कंडीशन लूँ, डिप्रेशन या anxiety.
I like to answer this question a bit differently. While now, uh, when speaking about Ayurveda and mental health, it's commendable that Ayurveda इतनी पुरानी साइंस में एस्टैब्लिश्ड psychology और uh, जो साइकोसोमैटिक स्पेस है पाँच हजार साल पहले से भी ज़्यादा वो पूरी एस्टैब्लिश्ड है। While in the modern medicine or modern approach, it is still continuously evolving and over like growing. They not just have a proper way of assessing a person for the condition, whether it is mental, emotional uh, issues, they also have very detailed and in deep healing protocols. And these healing protocols includes food, includes herbs, medicines, and includes therapies.
Okay,
दो तरह की तरीके के चिकित्सा के बारे में उन्होंने बातचीत की थी। ayurveda ने कहा है कि चिकित्सितम द्विविधम द्रव्यम अद्रव्यम च, यानी एक होती है द्रव्य चिकित्सा और दूसरी होती है अद्रव्य चिकित्सा, यानी जो कॉन्वर्जेशन हीलिंग होती है, जो टच होती है, लाइक लाइक let's say certain उन्होंने थेरेपीज डेवलप की, राइट, उसे द्रव्य यानी substance, tangible, अद्रव्य यानी विदाउट सब्सटेंस।
Tangible, right? Yes. Yes.
तो जब मानस रोग को अटेंड करता है ayurveda तो वो इन दोनों चिकित्सा के डायमेंशंस को इंटीग्रेट करता है और वो बहुत डीपली सपोर्ट और केयर क्रिएट करता है। ayurveda में एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड यूज़ किया गया था जहां जो उन्होंने सबसे बेसिक फंडामेंटल रीजन पाया, to also answer your question कि वात पित्त कफ के कौन से इम्बैलेंस से कंडीशंस ज़्यादा खराब होते हैं। एक्चुअली वात पित्त कफ जैसे हमने कहा कि ये शरीर रोग के दोष माने जाते हैं, उसी तरह से अगर एज अ बीइंग हमें डिवाइड करना हो तो हमें अपने आप को दो में डिवाइड करना होगा, शरीर में और मन में, राइट?
Okay.
आप, आपकी एक मानस शरीर है और एक आपकी आ, प्राकृतिक शरीर है, लाइक एक फिजिकल बॉडी है और एक मेंटल बॉडी है। तो जिस तरह से फिजिकल बॉडी में वात पित्त कफ ज्यादा स्ट्रांगली डिसाइडिंग फैक्टर होते हैं, उसी तरह से मानस रोग में तीन गुण सत्व रज तम ये बहुत ज्यादा स्ट्रांगली डिसाइड करते हैं कि आपका मेंटल इमोशनल वेलबींग कैसा होगा।
Okay.
तो उन्होंने सत्व रज तम में से रज और तम को मानस दोष कहा और सत्व को मानस गुण बताया।
Okay.
सो उन्होंने बताया कि जब सत्व गुण क्षीण हो जाए, कम हो जाए, और अगर वो कम हो जाता है तो ऑटोमेटिकली वो रज या तम को बढ़ा देगा, क्योंकि according to the law of existence nature कहीं पे भी वैक्यूम नहीं रह सकता, राइट? सो जब आपका सत्व गुण कम होता है तब आपके रजस यानी everything that's got to do with aggression, intensity, या तो वो बढ़ जाएगा, या तमस गुण, everything that's got to do with inertia, severe dullness, lethargy, darkness. So जब आप एंग्जाइटी और डिप्रेशन की बात करते हैं तो आप यही दो गुण पाएंगे, राइट? या तो लोगों में बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी आ जाएगी, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ जाएगा, बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो जाएंगे, वो सारे राजसिक गुण हैं। या तम, absolutely right, like feeling very disrupted.
एंजाइटी में, एंजाइटी में ज़्यादातर दिखते हैं।
और जब तमस गुण है, तमस गुण is about completely shrinking in, going in a shell, not able to, like कई मुझसे कई लोग मिलते हैं और कहते हैं that I am no more able to connect with myself, I don't know, this is not me, मैं अपने आप के साथ कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ।
They lose direction, they lose sight of what life should be about. सारे तरह के एंथुजियाज्म्स और एक्साइटमेंट, इंटरेस्ट वो दूर दूर तक दिखाई नहीं देते। इन्हें री एस्टैब्लिश या करेक्ट करने के लिए कुछ हीलिंग प्रोटोकॉल्स होते हैं, हर्ब्स होते हैं, food plays a very very important role. Yes, जो मैं शब्द यूज कर रहा था स्रोतोरोध, क्लियरिंग ऑफ द चैनल्स। कई बार ये इस वजह से भी होते हैं कि हमारे बॉडी में इतने ब्लॉकेजेस हो जाते हैं। I like to share this if you allow ji, this concept of स्रोतस अवरोध।
Okay,
लाइक लेट्स से अगर हमें दो मिनट में समझना हो कि ये पूरा ayurveda का कंसेप्ट क्या है, ऐसा एज्यूम करें कि सारी बॉडीज, हमारी सारी शरीर टिश्यूज से बनी हुई है, राइट? तो जो स्ट्रक्चर है, द स्ट्रक्चरल कंपोनेंट सात तरह के धातुओं से बना है, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र। तो एक स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है हमारे बॉडी का। उस स्ट्रक्चरल कंपोनेंट के अंदर एनर्जी कंपोनेंट है, राइट, जिसे वात पित्त कफ कहते हैं। तो एक स्ट्रक्चर के अंदर एनर्जी मूव करती है जिसके अलग-अलग फिजियोलॉजिकल फंक्शनिंग्स होती हैं, राइट। ये सारे जो धातु हैं ये बॉडी के अंदर different types of compartments create करते हैं। Let's call those compartments different organs, right.
okay,
कुछ ऑर्गन्स मिलजुल करके व्हेन दे कम टुगेदर वो सिस्टम्स बनते हैं। सबसे बड़ी क्वेश्चन है कि ये सारे ऑर्गन्स, ये सारे सिस्टम्स एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कैसे करते हैं? How are they connected with each other? They are connected with each other through channels called srotas. Like सबसे इंपॉर्टेंट चैनल हम जो जानते हैं is the gut, right? It's a channel.
Right,
Similarly ढेर सारे और चैनल्स है बॉडी में, जैसे वेन्स है या ब्लड वेसल्स है, ये एक सर्टेन तरीके के चैनल्स हैं। ayurveda ऐसे तेरह अलग-अलग तरीके के चैनल्स को मानता है, उसे स्रोतस कहते हैं। कोई भी जो हमारी एफिशिएंसी है करने, काम काज करने की या फंक्शनिंग की, वो तब डिप्लीट होती है जब आप पूरी तरह से नरिश्ड नहीं होते। सो नरिश्ड कब नहीं होंगे? या तो आपके, आपको सप्लीमेंट नहीं मिल रहा है, आपको कोई नरिशमेंट मिल नहीं रहा है, राइट? दूसरा, अगर मुझे खुराक मिल भी रहा हो लेकिन मेरे अंदर ब्लॉकेज है, सो लाइक लेट्स से मेरे मेंटल इमोशनल फ्रंट पे मुझे एक सर्टेन तरीके से फंक्शन करना चाहिए जो नॉर्मल और हायर वेलबींग का साइन हो, लेकिन मैं अगर वैसा फील नहीं कर रहा हूँ मेंटली या इमोशनली, इसका ये मतलब है या तो वैसे सर्टेन तरीके की एनर्जी मुझ तक नहीं पहुंच पा रही है, मैं उससे वंचित हूं, या दूसरी मेरे अंदर शरीर या मानस बॉडी में कुछ ब्लॉकेज है, वो उसे ऑब्स्ट्रक्ट करके रखी हुई है।
ओके,
तो सबसे पहला लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है कि ऐसे ऑब्स्ट्रक्शंस को डिसॉल्व करें, क्लियर आउट करें। पंचकर्मा एक बहुत बड़ा, बहुत इंपॉर्टेंट थेरेपी ayurveda ने क्रिएट डिजाइन किया, जो बहुत ढेर सारे लेवल्स के ब्लॉकेजेस को क्लियर आउट कर सकता है।
okay. पंचकर्मा के जरिए आप ये जो अगर ब्लॉकेजेस बन गए हैं इनको आप क्लीनिंग कर सकते हैं।
जी बिल्कुल जी। So panchakarma is like going for a super servicing.
अच्छा,
एक तो होता है जैसे हम हमारी हमारे सबके पास कुछ ना कुछ गाड़ी व्हीकल्स होंगे ही, राइट? हम वो नॉर्मल रोज ऊपर से गाड़ी साफ कर दें, अंदर से कर दें।
हाँ,
और दूसरा होता है कि आप वंस इन सिक्स मंथ्स या वंस इन अ ईयर या depending on what is your usage like, आप अपने गाड़ी को एक सुपर सर्विसिंग के लिए भेजते हैं, जहाँ पे अंदर से बाहर तक पूरे वो गाड़ी की क्लियरिंग होती है, ढेर सारे चेंजेस होते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ डिटॉक्स होता है, राइट? वो आपकी गाड़ी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नई शानदार बन करके आती है। So Panchakarma is a device in Ayurveda where you can really take your body और your mind and maybe both for the super servicing.
Okay,
It is also quite possible that if you aspire a higher wellness and well-being, like let's say, uh, हम ऐसा कह सकते हैं कि मुझे और आपको बहुत कुछ ऐसे सीवियर हेल्थ के चैलेंजेस नहीं होंगे, हम ऑलमोस्ट हेल्दी हैं, but does that mean that we do not have a scope of further higher fitness, higher well-being, right?
right.
For that, you can again go for, like, enroll for a Panchkarma and then maybe start from a better state and then design your life around your habits, your lifestyle.
Panchakarma Exactly क्या क्या किया जाता है? पंच का काफ़ी फेमस टर्म है।
बिल्कुल, पंचकर्म एक्चुअली पांच तरीके की क्रियाओं को पंचकर्म कहते हैं।
ओके,
हालांकि इट्स क्वाइट इंटेंस और सारे ट्रीटमेंट्स जो कर्म क्रियाएं हैं उनको एक साथ नहीं किया जा सकता।
अच्छा,
We are we are not that strong that we can withstand all the five karmas. Not necessarily all the five karmas are also important. मैं उनके बारे में बता देता हूँ कि पंचकर्मा है क्या। तो पांच कौन कौन से पंचकर्मा में प्रोसेसेस होते हैं। एक होता है वमन, जिसमें वॉमिट कराते हैं, एमेसिस।
ओके,
दूसरा होता है विरेचन, purge, loose motions. It's it's different than जो नॉर्मल हमें बीमार लोगों को जो उल्टी होती है और डायरिया। विरेचन या purge is not the same as diarrhoea.
Okay.
Vomiting is not the same as the medical vomiting ji. It is a very therapeutic thing.
Okay.
It is induced and you do not feel, आपको डिस्कम्फर्ट नहीं फील होता जब हम ये करते हैं। That is made sure.
Okay, okay.
तीसरा और चौथा दो तरह के, के एनीमाज होते हैं, उसे बस्ती कहते हैं। एक होता है ऑयल एनीमा, दूसरा होता है डिकॉक्शन एनीमा।
ओके।
और पांचवा ट्रीटमेंट है रक्त मोक्षण, ब्लड लेटिंग, यानी it's you removing blood from certain parts of the body और कुछ कंडीशंस में जहाँ पे दूषित खून हो जाता है, ब्लड इम्प्योरिटीज या स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स होते हैं, वहाँ पे किया जाता है। दूसरे भी कंडीशंस, इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस में इसे यूज़ करते हैं। इसके बहुत ढेर सारे मेथड्स बताए गए थे that you can directly kind of uh, withdraw blood from a vein up to a certain quantity. Leeches का यूज, लाइक uh, जलौका, जोंक जो कहते हैं, राइट, uh, उसे बहुत साइंटिफिकली यूज़ किया जाता है, बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स आते हैं कई कंडीशंस में।
Oh, yes, yes.
तो ये मोटा-मोटा ऐसे पांच तरीके के ट्रीटमेंट्स होते हैं, लेकिन हर ट्रीटमेंट करने के लिए सबसे पहले आपकी एलिजिबिलिटी को समझा जाएगा कि ओके आपके कौन से दोष ज़्यादा इम्बैलेंस्ड हैं, उसके हिसाब से डिसाइड किया जाता है कि कौन सा पंचकर्मा ज़रूरी होगा। कि कफ रिलेटेड इम्बैलेंस में अधिकतर वमन करते हैं, पित्ता इम्बैलेंस में विरेचन करते हैं, ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स में रक्त मोक्षण करते हैं, और ढेर सारे जो वात रिलेटेड इम्बैलेंसेस होते हैं उसमें बस्ती करते हैं।
अच्छा।
और ढेर सारी बस्ती ट्रीटमेंट्स रिजुवनेशन के लिए भी की जाती है कि when you aspire a higher wellbeing and you want to make sure that your immunity is better, और you want to make sure that your strength is higher endurance level etcetera. Specifically आप अपने अलग-अलग सिस्टम्स को टारगेट कर सकते हैं।
सो हर्ब्स भी बहुत बात की जाती है जब ayurveda की बात आती है तो, और, अ, तो हर्ब्स कितनी ज़्यादा यूज़फुल है। हम कई बार, अ, एड्स भी देखते हैं कि अपना मेंटल फोकस, क्लैरिटी, कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए आप ये लीजिए, तो वो किस हद तक सच होते हैं, उनकी क्या इफेक्टिवनेस है, अगर आप बता सकें।
बहुत हंड्रेड परसेंट तक सच होते हैं, प्योरली सोर्स है तो पूरी इफेक्टिव होती हैं। However, when I am saying this ji, I personally few years ago मैंने डिसाइड किया दैट हर्ब्स को मैं अपना सबसे लास्ट टूल मानूंगा,
ओके।
क्योंकि यूजिंग ओनली हर्ब्स समवेयर उसने ayurveda को जिस for what it stands, Ayurveda stands for corrections and modifications in your lifestyle, really truly understanding who you are and what you follow on your food and nourishment. Issue ये हो गया क्योंकि कि हमने ayurveda को भी हर्ब्स पे लाके रिड्यूस कर दिया।
तो इसका मतलब ये हो गया कि अश्वगंधा मतलब ayurveda. यानी ऑलमोस्ट ऐसा सोचिए योगेंद्र जी कि कोई सुबह दोपहर वड़ा पाव खा रहा हो या जंक फूड खा रहा हो और उसे ऐसा लगे कि उसने सुबह सुबह अश्वगंधा खा लिया है तो वो बहुत प्रोटेक्टेड है। ये सरासर गलत बात है और ayurveda के दृष्टि से ये बिल्कुल सपोर्टिव नहीं है। This is not in line with Ayurveda. Just because you are taking herbs does not mean that it ensures good wellness, wellbeing. Ayurveda को प्रैक्टिस करने का मतलब ये है कि आप उसके प्रिंसिपल्स को समझिए, वो कौन से लॉज को समझाने की कोशिश कर रहा है। And definitely herbs have a very huge place when it comes for healing and when it comes for rejuvenation.
Yes.
लेकिन आप उस रिजुवनेशन के साइंस को अपने लाइफस्टाइल के लेवल पे, अपने फूड के लेवल पे, अपने थिंकिंग के लेवल पे अप्लाई कर रहे हैं कि नहीं, वो भी तो इंपॉर्टेंट है ना। कि आपको बस ऐसा लगा कि आप ब्राह्मी खा रहे हैं तो आप अच्छे से सो लेंगे, कि आप त्रिफला खा रहे हैं तो आपका पेट ठीक रहेगा, ये सारी बातें अधूरी है।
अगर इंटीग्रेट नहीं किया अपनी लाइफस्टाइल में बाकी चीज़ों को तो, तो ये जो हर्ब्स का इतना जो मार्केटिंग हो गया, डू यू थिंक कि वो शॉर्ट टर्म रिजल्ट लोगों को क्विक रिजल्ट चाहिए इस मेंटालिटी की वजह से?
बिल्कुल बिल्कुल। इट कम्स फ्रॉम, ये कंज्यूमर का ड्रॉबैक है। Okay, consumer want everything which is as a quick fix.
Yes.
एक बहुत लीडिंग, uh, ये ब्रांड डेवलपर लेडी है, उनसे मैं बात कर रहा था और हमारे वर्क के रिलेटेड मैं शेयर कर रहा था और मैं उनसे कह रहा था, and I can be very honest about this on this platform, कि मैंने उन्हें कहा कि मैं इंटरेस्टेड हूँ कि मैं ये अवेयरनेस क्रिएट करूँ और लोगों को बताऊँ इन इन चीज़ों से तो वो फॉलो करेंगे, बीमार ही नहीं होंगे, उनकी हेल्थ इतनी अच्छी हो जाएगी, जबकि ये सिंपल है। और वो बहुत ही एक सर्टन तरीके से मुस्कुराई और हंसी, बोली आप ये सब करना चाहते हैं इंडिया में, आपको क्या लगता है इंडिया में कौन इंटरेस्टेड है एजुकेशन में? इंडिया में लोग सिर्फ इंटरेस्टेड है रिलीफ में।
कोई गोली कोई चूरन,
And that was very sad. And if I feel that is India country जहाँ पे लोग एजुकेशन के बारे में कम इंटरेस्टेड है और क्या रिलीफ दे दे उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड है, तो I feel it is a very sad thing. Maybe we are that, and also somewhere that is changing. And I will really like to urge people that if you're genuinely interested in health, थोड़ा इन्वेस्टमेंट ज़रूरी है। You need to be invested in slightly understanding, studying. Various organizations, or Yogendra ji, including ours, wants to be only interested in telling people that what is good for them, what is not good for them.
right,
And they really don't need to buy into so many these herbal brand kind of, they are, they are similar as any other brand sending, uh, selling other health related supplements ji.
Right.
They are, I'm not saying that they are not important, they are very good, but if you have understood all the other principles of your lifestyle, of your thinking and of your nourishment, then might as well all the products are very good.
तो अगर सपोज कि बाकी फैक्टर्स भी टेकन केयर करें, तो अगर आप कुछ हर्ब्स बता सकें जो कि मेंटल फोकस क्लैरिटी के लिए, जैसे अभी कुछ आपने नाम लिए थे triphala, ashwagandha.
Ji. Okay, let's say, let's say ये बातें जो मैं अगर बताऊंगा अभी, ये ऑलरेडी नोन है कि मेंटल इमोशनल वेलबींग के लिए ब्राह्मी, अश्वगंधा, जटामांसी, शंखपुष्पी, तगर, ये सारे यही तो यूज़ हो रहे हैं, इससे ज़्यादा अलग कुछ है भी नहीं। ऐसा नहीं क्योंकि सब इन्हीं के बारे में बातचीत करेंगे। इससे ऊपर और क्या बातचीत है, वो है फूड न्यूट्रिशन की, नरिशमेंट की। आप हर्ब्स कितना तो ही खा लेंगे। आप हमारे, हमें ये जानना चाहिए कि हमारी बॉडी सबसे पहले इंटरैक्ट किसके साथ करती है। हमारी बॉडी सबसे पहले इंटरैक्ट करती है फूड के साथ, ड्रिंक्स के साथ। सो, उसमें ऐसा क्या हो जो बहुत ज़्यादा मेंटली इमोशनली नरिशिंग हो। मुझे लगता है कि हमारी जनरेशन और कई जनरेशन से आ, सब लोग भटक चुके हैं, थोड़े से ज़्यादा डिग्रेस हो चुके हैं टुवर्ड्स मैक्रो न्यूट्रिएंट। लोगों ने कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दे दिया, समझ लिया, और वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, सूक्ष्म संतर्पण की तरफ उनका ध्यान ही नहीं गया।
ओके
ओके, हीलिंग में, कोई भी हीलिंग में या कोई भी सारे टॉनिक्स जो हैं, जो डीपर एडजुवेंट्स हैं, जो डीपर टॉनिक्स हैं, वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में प्रेजेंट है। और ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स एबंडेंस में और फ्रीली किस में अवेलेबल है? वेजिटेबल्स में।
ओके
ढेर सारे वेजिटेबल्स, लीव्स, फ्रूट्स में, और फिर कहीं जाकर के ड्राई फ्रूट्स में, नट्स में, सीड्स में।
ओके
बहुत कम में वो प्रेजेंट है आपके ग्रेन्स में। और हम ज़्यादा करके क्या खाते हैं? हम ज़्यादा करके ग्रेन्स खाते हैं, दाल, लेग्यूम्स, ये सब, उनकी क्वांटिटी हमारी ज़्यादा है। जो हम वेजिटेबल्स खाते भी हैं, इतना ओवरली कुक्ड, इतना ज़्यादा पका करके कि उसकी nutrient value almost almost five percent to ten percent reduce हो जाती है।
राइट.
जो लोग भी एस्पायर करते हैं हायर मेंटल इमोशनल नरिशमेंट, वो माइक्रो न्यूट्रिएंट की तरफ अगर फोकस करने लगे, अगर दिन भर में वो three large bowls vegetables different form में खाएं, ये थोड़ा उन्हें एक्सपेरिमेंट करना, एक्सप्लोर करना होगा कि किस तरह के वेरिएशंस, कॉम्बिनेशंस, कई ढेर सारे डिशेस अवेलेबल हैं।
I am, I feel that we are in such a blessed age and time जहाँ पे हमें we can call ourselves the new salad age. Salad के जो कॉन्सेप्ट था, जो हम पहले ककड़ी, टमाटर, गाजर जानते थे, हम उससे बहुत ज़्यादा आगे आ चुके हैं। The new salad age is only about making your vegetables, creating vegetables in the most interesting, delicious, yet maintaining the highest nutritional value in it. ऐसे ढेर सारे सैलड्स अवेलेबल हैं, रेसिपीज अवेलेबल हैं, फॉर्म्स अवेलेबल हैं। So one is in that form, second is the form of soups, third is in the form of smoothies. इन ढेर सारे फॉर्म्स में जो फॉलो करने लगेंगे वो पाएंगे कि ऑटोमेटिकली उनकी बॉडी में, both in the physical body and in the mental body, जो न्यूट्रिएंट्स की कमी थी वो कमी डिसॉल्व होने लगी, वो हील होने लग गई है, वो उन्हें एक एनर्जी फील होने लग जाएगी। और उसके साथ में जब वो अपनी मेंटल या इमोशनल हीलिंग करेंगे, काउंसलिंग के थ्रू हो या वो एनर्जी हीलिंग हो या कॉन्वर्जेशनल हीलिंग हो या वो ट्रॉमा हीलिंग हो, जब वो वो हीलिंग प्रोसेस फॉलो करेंगे तो वो पाएंगे कि रिजल्ट बहुत फास्ट आ रहा है।
राइट। तो जब से हर्ब्स की बात हो रही है तो एक मैं ayurveda से अलग जाता हूँ कि मॉडर्न कल्चर के अंदर जैसे मशरूम्स की बात होती है या मैरुआना की बात होती है, और या फिर अगर अमेजोनियन फॉरेस्ट में आया हो उसका, हाँ उसकी बात कर लें हम, तो इस पे आपकी क्या पर्सपेक्टिव है?
जी, आई वॉश का, राइट जी।
बिकॉज मैनी पीपल रिपोर्ट जैसे कि आयोस्का में कुछ डिप्रेशन हील होता है या स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस होते हैं, मशरूम्स में लोग स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस की बात करते हैं, मैरुआना के भी impact.
I think the, the word, the very word that you're using, ji, uh, already signifies what it stands for.
Right,
They are experiential, and these experiential can be physiological, mental, emotional, or spiritual, depending on what is your existing state, right? However, ayahuasca, mushroom, and all those other dimensions, they have very little to do with well-being, wellness and healing.
Okay,
Okay? वो जो tangent है really has very little to do with your ongoing life. जो ayurveda का स्पेस है वो आपके लाइफ एट लार्ज में इंटरेस्टेड है, या अगर हम मॉडर्न मेडिसिन की या दूसरे न्यूट्रास्यूटिकल की भी बात करें, वो इसमें इंटरेस्टेड है कि आप कौन हैं, आप क्या करते हैं, आप किन चीज़ों को सपोर्ट करते हैं, कि आप बिजनेस को सपोर्ट करते हैं, आपके पर्सनल इस तरह की, की नीड है, आप स्पोर्ट्समैन हैं, ढेर सारी, उनको सपोर्ट करने के लिए आपको कैसी एनर्जी की ज़रूरत है। Ayahuasca like dimensions are not really attending these spaces of your life or what you are building externally.
Okay.
It, the very tangent is very different.
तो आप उन्हें हर्ब की कैटेगरी में डालेंगे?
Okay, they may be using that which is plant-based, right? Not necessarily, like, uh, हम ayurveda में एक डायमेंशन है, उसे कहते हैं कि अगद तंत्र, टॉक्सिकोलॉजी। उन्होंने ढेर सारे ऐसे, uh, टॉक्सिन्स को की पढ़ाई की जाती है, from, uh, toxins from animals, toxins from food, and then toxins from the herbs also. However, उन्होंने जाना कि कई हर्ब्स जो टॉक्सिक या पॉइजनस कैटेगरी में फॉल करते हैं, उनमें से भी because they are so amazingly potent, अगर उन्हें क्लीनिंग प्रोसेसेस के साथ ढेर सारे प्रोसेसेस के through if they if they go through, they can brought to be a state where they are extremely safe for healing. हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ayurveda का पर्पस है healing and higher wellbeing. However, the purpose of ayahuasca is not that clearly defined. Maybe the purpose there is only inquiry, to just find out what else, right? Because you go into those dimensions with an inquiry that what more about me. The, the very dimension of purpose is not very maybe clearly defined.
Okay.
It's, it's a domain of inquisitiveness that maybe I will really like to know more. It's a domain. That's why that's a domain of adventure also. And, and, uh, like adventure has consequences, right? Ayurveda and other healing sciences are not adventures. Whatever they are, they are telling you that we can tell you what it is for. It is for growth, it is for support, it is for healing care. I do not know if these spaces like ayahuasca, weed and all of that, they ensure growth, healing, care with certainty.
Right. Right.
They'll say maybe, maybe, right? So I feel this one clearly separates and has clear distinctions of where, uh, these sciences fall and the other sciences fall.
Okay.
Coming to the mental, emotional whole space that you started, Ji, that even at Traya, if you see, which is a very large platform based out of India, Mumbai, uh, only healing in hair fall and hair-related problems and solutions.
Ji.
But deep down at Traya, we realized that we are not at all trying to solve hair-related problems. We are actually solving emotional issues.
Not every person who faces hair fall starts hair related treatments. The only ones for whom hair is an emotional connect, जिनका hair fall उन्हें emotionally impact कर रहा हो, उनके esteem को impact कर रहा हो, वही उसको address करते हैं।
Right.
इसीलिए त्रया में हमने समझा that more than hair, the emotional care bit. That's the, that's the reason why also the kind of success Traya got is because they are deeply invested in emotionally caring or at least supporting and understanding that the people who come to Traya, they are emotionally vulnerable.
Yes.
They need that kind of holding assurance or sincerity and honesty.
Yes.
So it's, it's unlike all the other platforms which is treating hair, they may not be so interested in the emotional quotient. I feel the biggest strength of Traya is that they hold the person, the clients intrinsically.
So I think that is very important as well, because many people, they actually give up their hair because कि उनको वो चाहिए, स्टाइल है उनके लिए, तो उनके लिए वो इमोशनल कनेक्ट नहीं है हेयर के साथ, तो लोग उसको फैशन की तरह भी लेते हैं। बट आई थिंक जिनको सबसे ज़्यादा डीपली वो हेयर ग्रोथ की ज़रूरत है वो emotionally connected है।
So, so let me tell you, Yogendra ji, that for people whom hair is a part of their identity, Traya holds these people very closely. जहाँ पे, because it is understood that it is a part of their identity, and not that we kind of go, at, at Traya, they go into mumbo jumbo kind of, uh, giving you assurance. They will tell you that only when you are from this stage to this stage and when you follow these protocols. So my very role at Traya was, is largely, I, I was telling the, the founders of Traya, Altaf ji, Saloni ji, that let us be deeply invested in two things, addressing the nourishment quotient and the emotional well-being.
Right.
क्योंकि hair growth is not external. Hair growth is deeply to do with your how nourished you are. That's why at Traya, tremendous focus. There are so many, ha-, over hundreds of hair coaches we have who are only speaking to the clients and kind of in many ways trying to tell people that, you know what, you are, you are given these kind of food designs. आप इसे please follow करने की कोशिश करिए, uh, because that is very important for the result that they are expecting.
Lovely. I think that holistic approach was missing earlier.
Absolutely, ji. Completely, largely missing from the very space.
Lovely. So जो कई लोग ये जो दावे करते हैं कि आप अगर पर्टिकुलर काइंड ऑफ ऑयल अगर लगाते हैं तो बाल उग जाते हैं, वो किस हद तक, कितना उसमें मिथ है, कितनी सच्चाई है, अगर वो आप क्लियर करें।
W-, There is a, another word called partially true. It is only partially true.
Okay.
However, If these, ये जो हम ब्लॉकेजेस की बात कर रहे थे अभी, that, uh, we work towards clearing up blockages. Imagine if you are only trying to solve hair related issues. Traya के जो प्रोडक्ट्स डेवलप किए हैं वो इसी लाइन पे डेवलप किए गए हैं कि वो उन सर्टेन ब्लॉकेजेस हमारे सिस्टम को क्लियर अप करे जो लिवर या हमारे गट से लेकर के हेयर तक के जो सप्लाई चेन है, जो चैनल्स है, उन वहाँ पे अगर ब्लॉकेजेस प्रेजेंट होंगे तो उन्हें क्लियर करेगा। और जो ढेर सारे मेडिसिन या हर्ब्स हम सजेस्ट करते हैं, they all a lot fall in the tonic category कि सर्टेन मिनरल्स, सर्टेन तत्व जो ज़रूरी है, वो उन्हें अवेलेबल करा सके, बॉडी को अवेलेबल करा सके, उस नरिशमेंट से हेयर ग्रोथ होता है।
Okay.
सो, एक कॉन्सेप्ट है, not that this concept is kind of really out there, but internally it is true. We actually have hair seeds. हमारे बॉडी में हेयर सीड्स होते हैं, उसे फॉलिकल कह सकते हैं, या एक सर्टेन लेवल पे जब तक उस सीड को प्रॉपर खुराक नहीं मिलेगी, नरिशमेंट नहीं मिलेगी, वो सीड डेवलप नहीं होगी, स्प्राउट नहीं होगी।
Right.
ये डेवलपमेंट या ये जो उसका ग्रोथ है दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, extrinsic factor and intrinsic factors. Extrinsic factor सिर्फ 15 टू 20% इंपैक्टफुल है। उस एक्सट्रिंसिक फैक्टर में आपका शैम्पू, ऑयल, सीरम, कंडीशनर, सब कुछ प्रोडक्ट्स एक्सटर्नली जो आप यूज करते हैं वो आ गया। Intrinsically is your herbs and your nourishment, your food, that plays a very important role. So, and your gut health. So these play a very, very important role. Like आपके दोषाज में कैसे बैलेंस इम्बैलेंस है। सो फॉर एग्जाम्पल अगर बहुत ज़्यादा पित्त इम्बैलेंस है तो आपने अगर पित्त बैलेंस करेक्ट नहीं किया तो इम्पॉसिबल आप भूल जाए कि आपके जो ग्रोथ हो भी रही है वो बहुत शॉर्ट लिव्ड होगी। कई लोग एक्सपीरियंस करते हैं कि थोड़ा ट्रीटमेंट करते हैं, रिजल्ट आता है, जैसे ही उन्होंने एक्सटर्नल ट्रीटमेंट बंद किया, they back to square one, because they have not corrected the condition intrinsically.
Right. Or now, before I move to the rapid fire, uh, my last question is, many people are skeptics about, uh, Ayurveda.
Okay,
Many people say it's not research-based, not scientific. Even in foreign countries like America or something, they, uh, don't approve this. So what is your take on that, and w- where are they wrong?
they are not wrong. However, what happened was, see, we need to go back, like the very science school of Ayurveda, it's not, it has not been research based. It's kind of based on, as I was telling you, it has its own anatomy and physiology.
Right.
उसके अपने स्टैंडर्ड्स थे जिन बेसिस पे वो असेस करता था और जिन बेसिस पे वो प्रिस्क्राइब या एडवाइस करता था। This, these prescriptions, advice and assessment were not in line and length with the norms entire globe has been following, because the globe has standardized glo- norm has been based on the modern medicine. Modern medicine's anatomy, modern medicine's physiology, modern medicine's biochemistry. So what happened was, this being such an ancient and already established, the Ayurveda school proponents or promoters, they did not really cared for proving, proving, because they had their own following. However, they recognized that it is also possible to be at par with the global norms of standardization, that they are able to give study-based evidence of how something is, like I'm part of a study where they're only working on age reversal and a very proven age reversal. And you won't believe, Ji, that they have picked up a very simple herb compound called Amalaki Rasayan, and it is approved by the WHO. And very soon, in few years, they may be able to claim and prove that this certain compound actually has all the impact on age reversal arresting. A lot of institutions in Ayurveda is getting at par with doing the research work, doing the data work. Uh, uh, the new age Ayurveda practitioners are aware about this. Our institutions have been, uh, have introduced, uh, statistics, data, and preserving of that. So not that, uh, these are not present. Yes, not all Ayurvedic formulations which are available in the market come from the right sources, because they may not come from the right pharmacies which are following the correct norms and procedures of making the medicines, making them go through cleanse, etc. Because it's so easily available everywhere, ढेर सारे so-called वैद्य हैं, quacks हैं, उन लोगों की वजह से it's come under this whole impression of being unsafe. It is not unsafe if, if the source is authentic, if the channel, if it is institutionalized, people need not really worry so much. However, some background check is very important.
Is needed.
What they are taking, they need to see if it is through right institute, pharmacies, all of that.
Right.
Ji.
Lovely. So before I move to the rapid fire, any three lessons for emotional and mental well-being from Ayurveda that you can give to our audience?
So, most important thing for anyone going through an mental emotional crisis and trying to overcome that, if they can first find out what their strength is.
Because constantly trying to change how they're feeling, which means they're only focusing on what their weakness is and not beginning to think that in how they are feeling is so bad or so desperately need to change, because they also have another side to them which they are not addressing, which is called their strength side. They need to truly acknowledge उनका strength side क्या है and operate from that. Then they will find they will be able to operate from their real potential, and that space will give them better ideas and more clarities about life. Second, try to find out if whatever protocols you're following when you want to overcome, nourishment wise, is it a healing, nutritional regime?
Okay,
And the third thing, please do make sure that your sleep quotient, your rest quotient is taken care of.
okay,
While trying to come out of your issues, please do not ignore the brain restorativeness. You really need deep and deep rest. So it is absolutely fine if you have been sleeping a lot, being slow a lot. Do not try to really rush to become normal.
right.
If you don't do that to yourself, you're really giving yourself good time to heal, overcome, and then navigate.
So बहुत ही आई थिंक डीप और ब्यूटीफुल इंसाइट्स आपने दिए। So now we will move to the rapid fire.
Ji, thank you, Kendra ji.
So let's move with the rapid fire. सुबह की कोई एक Ayurvedic रूटीन जो पूरा दिन एनर्जी प्रोवाइड करे।
If you start your day with a herbal tea or a fruit, you are giving yourself a very good, uh, nourishment, uh, high nutrient, uh, supplement.
रातों को साउंड स्लीप के लिए या इंसोम्निया को बीट करने के लिए बेस्ट रूटीन क्या है?
आप सोने के 15 मिनट पहले अपने अगर आप बिस्तर पे लेट करके आंख बंद करके बॉडी को पूरी तरह रिलैक्स लूज छोड़ दे और पूरे दिन और जो माइंड में है उसे वाइप आउट ब्लैंक करते हुए लास्ट के 10-15 मिनट सिर्फ अपने ब्रेथ के साथ कनेक्ट हो, वो भी बेली ब्रेथ के साथ। All you need to do is just slowly breathe in the belly and deeply exhale long. अगर आप अपनी नींद में बहुत गहरी सांस लेते हुए जाएंगे तो बहुत पॉसिबल है आप बहुत गहरी नींद में जाएंगे और जब आप सुबह उठेंगे तो you will wake up very clear and with tremendous freshness.
रोज कितना पानी पीना ज़रूरी है?
जितनी आपको प्यास लगे या आपके यूरिन का कलर अगर येलोइश होने लगे तो आपको साइन मिलना चाहिए आपको पानी पीने की ज़रूरत है।
रोज़मर्रा की पांच हैबिट्स जो इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रख सकती है।
वन इज लॉन्ग एक्सहेल, दूसरी है अगर आप लॉन्ग वॉक्स कर सके, तीसरी डायमेंशन है स्ट्रेचेस की, चौथा है आप अपने फूड में दिन भर में अगर दो से तीन फ्रूट्स इंक्लूड कर सके, और पांचवा है at least up to seventy percent of your food meal, each meal can only comprise of vegetables. I assure you a higher wellness, well-being and very strong immunity.
Health checkup कितनी बार और किस तरह के होने चाहिए?
आप खुद हेल्थ चेकअप कर सकते हैं ये फाइंड आउट करके कि आपकी बावल मूवमेंट कैसी है, ये फाइंड आउट करके कि आपका ऑप्टिमल वेट आपकी प्रकृति के लिए है कि नहीं है, आपका स्किन रेडियंस कैसा है, आपकी ओवरऑल एनर्जी स्टैमिना लेवल्स कैसी है और आपकी नींद कितनी अच्छी है।
बी ट्वेल्व और विटामिन डी के लेवल्स को नेचुरली कैसे मेंटेन करें?
They all fall in category. जैसे अगर आप अपने एब्जॉर्प्शन को अच्छा कर ले, राइट, तो आप उस तरह के फूड खाएं जो लाइटर हैं, या आप आपके घरेलू होम रेमेडीज, अजवाइन, जीरा, लौंग, इलायची, सौंठ, इनको जहाँ पे भी पॉसिबल हो कि आपने हर्बल टी ले लिया या आपने होम रेमेडीज बना लिए, उन तत्वों को जिससे आपका एब्जॉर्प्शन इंप्रूव हो, पहली बात। दूसरा, इनके सोर्सेज कहाँ पे हैं? इनके सोर्सेज हैं इम्प्रूव ब्लड सर्कुलेशन में और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में, सो वेजिटेबल्स में, फ्रूट्स में और थोड़े से एक्सरसाइजेज में।
इंडाइजेशन प्रॉब्लम वाले लोगों के लिए कोई कुछ क्विक Ayurvedic टिप?
सबसे पहली बात ये देखना चाहिए कि वो कितना, कितनी बार अननेसेसरीली खाते हैं, कितनी ज़्यादा अननेसेसरी क्वांटिटीज में खाते हैं, कौन से तरीके की गलत कॉम्बिनेशन ऑफ फूड हैबिट्स हैं। इनडाइजेशन वाले प्रॉब्लम्स वाले लोग अगर अपने हैबिट्स को सिंप्लीफाई कर दें कि थोड़ी सी फास्टिंग ले आए, अगर वो टॉलरेट कर सके तो ट्वेल्व आवर फोर्टीन आवर की फास्टिंग करें, ब्रेकफास्ट में सिर्फ फ्रूट्स खाएं, दिन के समय ब्रेकफास्ट से पहले और ब्रेकफास्ट के बाद में सिर्फ हर्बल टी ले, उसके बाद में लंच में more quantities of vegetables, lighter quantities of grains, रोटी हो गया या राइस हो गया या दूसरे मिलेट्स हो गए, उनको कम ले। इवनिंग में वापस से फ्रूट्स ले लें और make sure, if they make sure कि डिनर में अगर वो सिर्फ सूप ले रहे हैं ज़्यादा, फिर लाइटर डिनर फॉलो कर रहे हैं, they will find that indigestion has disappeared in three to seven days.
जो लोग कई कहते हैं कि मैरुआना लेने से उनकी क्रिएटिविटी बूस्ट होती है या मूड एलिवेट होता है, what's your take on that?
Even if that is true, should the creativity be so dependent on marijuana? Can creativity not just kind of be liberated by taking deep breath?
कि मैंने कोई सुंदर चीज देख ली है, that inspired me. Like, are you really so dependent where you will need marijuana to inspire you? And can't you really find inspiration? So I feel maybe marijuana उनके सेंसेस को अलाइव कर रहा है और उनके सेंसेस इतने डल और डेड हो गए हैं। It's a very sorry state. Can they not talk to themselves and say that, my God, no, my senses are very alive. It can be so alive that anything and everything can inspire me and my creativity. And I can kind of find, find expression of my creativity on any canvas.
ज़्यादा मात्रा में टी या कॉफ़ी पीना किसी के लिए ठीक हो सकता है?
बिल्कुल ठीक नहीं हो सकता, क्योंकि it goes to show आप अंडर नरिश्ड हैं।
शुगर को वाइट पॉइजन माना जाता है, ये मिथ है या रियलिटी?
ये बहुत बड़ी सच्चाई है। Why is it called poison? Not because it is poisonous, because it provides you such a superficial level, layer of energy, all the other deeper tissues in your body, they remain deprived of nutrition, of nourishment. And if you are deprived of nourishment, these layers of cells, they start to erode.
Right,
So slowly, over a period of time, you are only left as a hollow person. So like एक hollow body में कितना तो ही वक्त लगेगा कि कोई बड़ी बीमारी आकर के, बड़ी क्या कोई छोटी बीमारी आपके घर कर जाए और आप उससे जल्दी हील नहीं हो पाए।
Lovely, lovely point.
I want to take this platform as, uh, also to say that we people in India really do not need to be so scared of Corona and the waves of Corona. Only if you are hollow from inside, be afraid. Otherwise, if you trust your body, there is every element in your body to fight it. You do not need to be scared of that. Rather than that, start to trust your own breath, start to trust your own food, start to trust your own lifestyle. And this will make sure that you are protected.
Baby plan कर रहे पार्टनर्स अपना डिटॉक्सिफिकेशन पीरियड कैसे प्लान कर सकते हैं?
3 months before they plan their family, uh, can be wonderful if they can first plan, plan through some cleanse, detox, Ayurveda purification, all of that. एक, if they can plan 21 days of that life, कि एक dedicated cleanse, detox किया, वहाँ से if they can plan 3 months of a very clean state, जहाँ पे, uh, they are highly kind of their vitality levels have gone up, and 2-3 from months from then if they can, uh, plan to welcome this life in their life.
Daily quick tip for young and glowing skin as per Ayurveda.
Hydration is the most important thing. Like, uh, they, but by that, हमें स्कूल में हमें पढ़ाया गया था that, uh, our body is made up of 70% of water.
Yes.
That is partially right, it is largely wrong.
Okay.
Our body, Yogendra ji, is made up of 70-80% of fluid and not just water.
हमारे बॉडी में अलग अलग फ्लूइड कंपार्टमेंट्स होते हैं, इसीलिए तो जैसे हमें अगर स्किन ड्राई हो जाए तो हम थोड़ी पानी लगाएंगे। इफ इट इज डिहाइड्रेशन से पानी लगाने से तो ठीक हो जाना चाहिए, राइट? हम कुछ यूज करते हैं which is emollients based. So hydration is also in two categories. एक होता है aqua based, like water based, दूसरा होता है emollients based, lipid based. So अगर हम ध्यान दें कि हमारा जो नरिशमेंट कोशेंट है उसमें फ्लूइड्स जो प्रॉपरली है उसमें एमोलियंस भी है और लिक्विड जो वाटर है which comes from fruits, vegetables, सही मात्रा में गुड क्वालिटी घी, buttery food. I don't mean butter butter but like let's say हम कह सकते हैं कि avocado is a buttery food, mango, musk melon, papaya, all these food they they will they are amazing for skin radiance.
Emotional eating को रोकने के लिए क्या कर सकते हैं?
Find scope for eating more quantities of fruits and dry fruits because they will nourish you deeply, and then bring the right quantity of healthy fat like ghee, small quantities of paneer along with a very nutritious, uh, vegetable based meal, because जो emotionally deprived होते हैं, they're going through some crisis, and fat is a very important, uh, cell that requires, uh, care and attention. So if we are taking care of through the right quantity of antioxidants and immediately highly energy providing food, which are which fall in the fruits and the dry fruit categories, and then larger quantities of vegetables with smaller quantities of the right fat and the right millets, जो अलग-अलग millets हैं, उससे आप इमोशनल ईटिंग को तुरंत रोक सकते हैं।